हेलो फ्रेंड्स, आज बात करते हैं इंडिया साउथ अफ्रीका के पहले टेस्ट मैच की, जो कि वाइजैग में खेला जाएगा। दोनों टीमें इस टेस्ट मैच के लिए काफी तैयार नजर आ रही हैं। जिस तरीके के हमने उनके प्रैक्टिस के विजुअल्स देखे, जिस तरीके की बात virat kohli ने कही, जिस तरीके की बात साउथ अफ्रीका के खेमे से आ रही है, तो पिछली बार जो सीरीज हुई थी जिसमें कि भारत ने साउथ अफ्रीका को एक तरीके से, एक तरफा तरीके से धो दिया था, इस बार उम्मीद करेंगे कि कुछ अच्छी फाइट बैक देखने को मिले। टी ट्वेंटी सीरीज काफी अच्छी रही क्योंकि एक मैच इंडिया ने जीता, साउथ अफ्रीका ने जबरदस्त तरीके से कमबैक किया और दूसरे मैच में कन्विंसिंग विक्ट्री हासिल की और सीरीज रही वन वन पर। लेकिन टेस्ट मैच में और टेस्ट सीरीज में हम उम्मीद करेंगे कि इसमें कुछ रिजल्ट आए और एक टीम जो है वो इस सीरीज को जीते। एज एन इंडियन तो सोचेंगे यही कि भारतीय टीम जिनका परफॉर्मेंस इतना शानदार रहा है वो यहाँ पे भी टेस्ट मैचेस जीते, टेस्ट सीरीज को जीते और जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप चल रही है उसमें ज्यादा से ज्यादा जो पॉइंट्स हैं उनको हासिल करे। वाइजैग की अगर मैं बात करूं तो वहां पे जो खबरें आ रही हैं, मौसम ठीक नहीं है और बारिश जो है वो खलल डाल सकती है इस टेस्ट मैच में, तो ये भी एक फैक्टर रहेगा, यानी कि रेन का भी एक फैक्टर रहेगा क्योंकि उस पार्ट में काफी बारिश हुई है पिछले दो चार दिनों में। चलिए बात अगर मैं इंडियन टीम की करूं तो जो दो खबरें सामने निकल कर आ रही हैं, एक खबर तो पहले से ही पता थी कि रोहित शर्मा जो है वो ओपनिंग करने वाले हैं टेस्ट मैच cricket में। व्हाइट बॉल cricket में वो जबरदस्त ओपनर रहे हैं, लेकिन यहां पर एक नई पारी की शुरुआत करेंगे रेड बॉल cricket, यानी कि टेस्ट मैच cricket में भी रोहित शर्मा ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। प्रैक्टिस मैच में रोहित शर्मा ने ओपनिंग की थी लेकिन वो एक्सपेरिमेंट कामयाब नहीं रहा था। चलिए एक मैच था, उसको भूल जाइए, रोहित शर्मा बहुत बड़े खिलाड़ी हैं और एक मैच में कई बार हो जाता है। दो बॉलें खेली थी, डक पे आउट हो गए थे, लेकिन टेस्ट मैच में अब याद करें डेब्यू में शतक लगा चुके हैं रोहित शर्मा, उनका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा रहा था, लेकिन बाहर हुए अंदर हुए तो उससे शायद कई बार खिलाड़ी की परफॉर्मेंस जो है वो खराब हो जाती है। लेकिन यहां पर हम उम्मीद करेंगे कि एक लॉन्गर रन उनको मिलेगा। virat kohli ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि पूरा चांस जो है वो रोहित शर्मा को दिया जाएगा, यानी कि जो पूरी टेस्ट सीरीज है उसमें रोहित शर्मा को एज एन ओपनर खिलाया जाएगा। ये एक अच्छी बात है, अगर कप्तान किसी को बैक करता है किसी खिलाड़ी को तो उसके कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा होता है। और अगर किसी खिलाड़ी को पता हो कि उसके पास इतनी इनिंग्स है, उसके पास ये पूरी टेस्ट सीरीज है जहां पे वो अपने आप को स्टेबल कर सकता है, अपने प्लेस को सीमेंट कर सकता है, अपनी स्टेबल जगह बना सकता है, तो वो खिलाड़ी के लिए एक अच्छा रहता है उसके माइंडसेट के लिए, और फिर वो फ्री फ्लो तरीके से खेल सकता है। रोहित शर्मा का जो अंदाज है, और वीवीएस लक्ष्मण ने भी अपने कॉलम में लिखा था कि रोहित शर्मा को ज्यादा सोचना नहीं चाहिए, बल्कि जिस तरीके से वो फ्री फ्लो अंदाज में वो खेलते हैं वैसे ही खेलना चाहिए। अगर ज्यादा सोचेंगे, अपनी टेक्निक के बारे में ज्यादा सोचेंगे कि कैसे ब्लॉक करना है गेंद को, तो शायद दिक्कत में पड़ जाएंगे। रोहित शर्मा ने भी अपने पुराने कुछ इंटरव्यूज मैंने उनके देखे, उसमें उन्होंने कहा था कि देखिए शुरुआती गेंदों को वो भी रेस्पेक्ट देते हैं, वो भी आते एकदम से उड़ाना शुरू नहीं कर देते हैं, बल्कि वो भी देखते हैं कि गेंद कितनी मूव कर रही है या पिच की कंडीशन कैसी है, तो वो टाइम लेते हैं अपना और उसके बाद इनिंग को अपनी पेस करते हैं। चलिए ये हम हम सबकी तरफ से शुभकामनाएं रोहित शर्मा के लिए कि वो एज एन ओपनर भी कामयाब हो टेस्ट मैच cricket में। दूसरी खबर जो निकल के आई virat kohli की प्रेस कॉन्फ्रेंस से वो ये कि रिषभ पंत वो टेस्ट मैच में विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, रिद्धिमान साहा जो है वो भारत की तरफ से विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएंगे। देखिए टेस्ट मैच में जब महेंद्र सिंह धोनी रिटायर हुए थे उसके बाद रिद्धिमान साहा ही चले आ रहे थे। अच्छी विकेट कीपिंग उन्होंने की थी और मिडिल ऑर्डर में अच्छे खासे रन भी उन्होंने बनाए थे, लेकिन फिर वो शोल्डर इंजरी उनकी हो गई जिसकी वजह से काफी टाइम गैप आ गया। और फिर रिषभ पंत ने, क्योंकि इंग्लैंड में एक सेंचुरी लगाई, ऑस्ट्रेलिया में एक सेंचुरी लगाई, तो वो कहीं ना कहीं उन्होंने प्लेस को फिक्स कर लिया था। लेकिन वेस्ट इंडीज का दौरा हो, वहां पर सबने ये नोटिस किया कि शायद अभी कीपिंग स्किल्स जो हैं वो उस तरीके के नहीं हो पाए हैं टेस्ट मैचेस के लिहाज से रिषभ पंत के। और बल्लेबाजी में भी लोगों को लग रहा था कि कुछ एक दो ऐसे शॉट्स खेल रहे हैं जिसकी वजह से वो आउट हो जा रहे हैं। टेस्ट मैचेस में सबको ये लग रहा है क्योंकि भारत में स्पिनिंग ट्रैक होगा, रविचंद्रन अश्विन होंगे, रविंद्र जडेजा होंगे, अगर ये कॉम्बिनेशन भारत अपनाता है तो स्पिनिंग ट्रैक पे जो कीपिंग है वो करना इतना आसान नहीं होता है किसी भी कीपर के लिए। और रिद्धिमान साहा क्योंकि ट्राई एंड टेस्टेड है और सक्सेसफुल विकेट कीपर रहे तो शायद वो इन कंडीशन में जो है वो अच्छे साबित हो सकते हैं। बल्लेबाजी की भी अगर बात करें तो रिषभ पंत ने टेस्ट मैचेस में वो जो इनिंग खेली थी उसके बाद कुछ ऐसे शॉट्स खेले जिससे टीम मैनेजमेंट का जो भरोसा है उन पर टूटा है। और रिद्धिमान साहा का अगर हम रिकॉर्ड देखें तो उन्होंने जब भी इंडिया के लिए खेला मिडिल ऑर्डर में तो 50-60 रन वो बना लेते थे, वो कॉन्फिडेंस देते थे। तो शायद ये उनके फेवर में ये बात गई और टीम मैनेजमेंट ने फाइनली ये रियलाइज किया कि जी हाँ बिल्कुल अब रिद्धिमान साहा जो है वो रिषभ पंत की जगह लेंगे। हालांकि खबरें ये भी है कि सेलेक्टर्स नहीं चाहते थे, सेलेक्टर्स चाहते थे कि पहले दो टेस्ट मैचेस में तो रिषभ पंत को ही अपनाया जाए, उनको ही खिलाया जाए, लेकिन टीम मैनेजमेंट रवि शास्त्री, virat kohli सोचते हैं कि नहीं, चांस है रिद्धिमान साहा के लिए। तो रिद्धिमान साहा की जो है वो वापसी हो रही है टेस्ट cricket में इंडियन टीम स्क्वाड में। चलिए उनके लिए भी ऑल द बेस्ट है और हम उम्मीद करेंगे कि वाइजैक में एक अच्छा टेस्ट मैच देखने को मिले इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका। और ज्यादा जानकारी के लिए, एनालिसिस के लिए आप हमारे YouTube sports channel NN Sports को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज जो कि न्यूज स्टेट के नाम से है उसको लाइक कर सकते हैं।